नमस्कार दोस्तों, प्राउड इंडिया के ब्लॉग में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि भारतीय इतिहास के इतिहास में ऐसे अनेक नेता हुए जिन्होंने राष्ट्र की चेतना पर अमिट छाप छोड़ी है। उनमें से एक उल्लेखनीय व्यक्ति हैं संभाजी महाराज। मराठा साम्राज्य के दूसरे छत्रपति महान शिवाजी महाराज के पुत्र संभाजी का जीवन साहस, लचीलेपन और दूरदर्शिता की गाथा था। भारी चुनौतियों का सामना करने के बावजूद उन्होंने असाधारण नेतृत्व कौशल और अपने लोगों और उनके आदर्शों के प्रति उत्साही समर्पण का प्रदर्शन किया। और आज मेरा ब्लॉग मराठा साम्राज्य के सच्चे नायक संभाजी महाराज के जीवन और विरासत पर ही प्रकाश डालेगा। आशा करती हूँ आप इस ब्लॉग को अंत तक जरूर देखेंगे। तो दोस्तों, संभाजी राजे मराठा साम्राज्य की नींव रखने वाले मराठा शासक छत्रपति शिवाजी महाराज के सबसे बड़े सुपुत्र थे। महज 32 साल की उम्र में जिनकी मुगल बादशाह औरंगजेब ने हत्या करवा दी थी। कहते हैं कि बहुत कम उम्र में ही उनको राजनीति की गहरी समझ थी। संभाजी राजे का जन्म 14 मई सोलह को पुरंदर किले पर हुआ। ये पुणे से लगभग 50 किलोमीटर की दूरी पर है। वो शिवाजी महाराज की पहली और प्रिय पत्नी सईबाई के बेटे थे। वो महज दो साल के थे जब उनकी माँ की मौत हो गई, जिसके चलते उनकी परवरिश उनकी दादी जीजाबाई ने की थी। जब संभाजी नौ साल के थे तब उन्हें एक समझौते के तहत राजपूत राजा जयसिंह के यहाँ बंदी के तौर पर रहना पड़ा था। जब शिवाजी महाराज औरंगजेब को चकमा देकर आगरा से भागे थे तब संभाजी उनके साथ ही थे। उनकी जान को खतरा भांप कर शिवाजी महाराज ने उन्हें अपने रिश्तेदार के घर मथुरा छोड़ दिया और उनके मरने की अफवाह फैला दी। कुछ दिनों बाद वो महाराष्ट्र सही सलामत भी पहुंच गए। संभाजी शुरू से ही एक निर्भीक और मस्तमौला टाइप के थे। उन्हें गैर जिम्मेदार भी माना गया। यही वजह रही कि उनके आचरण को काबू में लाने के लिए 1678 में शिवाजी महाराज ने उन्हें पन्हाला किले में कैद कर लिया था। वहां से वो अपनी पत्नी के साथ भाग निकले और मुगलों से जा मिले। लगभग एक साल तक मुगलों के साथ रहे। एक दिन उन्हें पता चला कि मुगल सरदार दिलेर खान उन्हें गिरफ्तार करके दिल्ली भिजवाने का मंसूबा बना रहा है। वो मुगलों का साथ छोड़ के महाराष्ट्र लौट आए। लौटने के बाद भी उनकी किस्मत अलग नहीं रही और उन्हें फिर से बंदी बनाकर पन्हाला भेज दिया गया।
कहते हैं कि जब अप्रैल 1680 में शिवाजी महाराज की मौत हुई, संभाजी पन्हाला में ही कैद थे। शिवाजी महाराज के दूसरे बेटे राजा राम को सिंहासन पर बिठाया गया। खबर लगते ही संभाजी राजे ने अपनी मुक्ति का अभियान प्लान किया। कुछ शुभचिंतकों के साथ मिलकर उन्होंने पन्हाला के किलेदार को मार डाला और किले पर कब्जा कर लिया। उसके बाद 18 जून 1680 को रायगढ़ का किला भी कब्जा कर लिया। राजा राम, उनकी बीबी जानकी और उनकी माँ सोयराबाई को गिरफ्तार कर लिया गया। 20 जुलाई 1680 को संभाजी की ताजपोशी हुई। सत्ता में आने के बाद संभाजी राजे ने मुगलों के साथ कई आक्रमण किए। बुरहानपुर शहर पर हमला किया और उसे बर्बाद करके रख दिया। शहर की सुरक्षा के लिए रखी गई मुगल सेना के परखच्चे भी उड़ा दिए। शहर को आग के हवाले कर दिया। इसके बाद से मुगलों से उनकी खुली दुश्मनी रही। औरंगजेब से उनकी चिढ़ का एक किस्सा मशहूर है। औरंगजेब के चौथे बेटे अकबर ने जब अपने पिता से बगावत की तो संभाजी राजे ने ही उसे आसरा दिया था। उस दौरान संभाजी राजे ने अकबर की बहन जीनत को एक खत लिखा। वो खत औरंगजेब के लोगों के हाथ लगा और भरे दरबार में औरंगजेब को पढ़कर सुनाया। खत कुछ इस तरह से था। खत में लिखा था, बादशाह सलामत सिर्फ मुसलमानों के बादशाह नहीं हैं, हिंदुस्तान की जनता अलग अलग धर्मों की है, उन सब के वे बादशाह हैं। वो जो सोचकर दक्खन आए थे वो मकसद पूरा हो गया। इसी से संतुष्ट होकर उन्हें दिल्ली लौट जाना चाहिए। एक बार हम और हमारे पिता उनके कब्जे से छूट कर दिखा चुके हैं, लेकिन अगर वो यूं ही जिद पर अड़े रहे तो हमारे कब्जे से छूटकर दिल्ली नहीं जा पाएंगे। अगर उनकी यही इच्छा है तो उन्हें दक्खन में ही अपनी कब्र के लिए जगह ढूंढ लेनी चाहिए। संभाजी जहां बहुत ही बहादुर मराठा थे, वे कभी किसी से नहीं डरते थे, वहीं अपनों ने ही उन्हें धोखा दिया। सोलह में मराठा फौज की मुगलों से एक भयंकर लड़ाई हुई। हालांकि जीत मराठों के ही हाथ लगी, लेकिन उनकी सेना बहुत कमज़ोर हो गई। यही नहीं, उनके सेनापति और संभाजी के विश्वास पात्र हंबीर राव मोहिते की इस लड़ाई में मौत हो गई। संभाजी राजे के खिलाफ षड्यंत्रों का बाजार गर्म होने लगा। उनकी जासूसी की जाने लगी। उनके रिश्तेदार शिर्के परिवार की इसमें बड़ी भूमिका थी। फरवरी सोलह में जब संभाजी एक बैठक के लिए संगमेश्वर पहुंचे तो वहां उन पर घात लगाकर हमला किया गया। मुगल सरदार की अगुवाई में संभाजी के सभी सरदारों को मार डाला गया। उन्हें और उनके सलाहकार कवि कलश को पकड़कर बहादुरगढ़ ले जाया गया। औरंगजेब ने संभाजी के सामने एक प्रस्ताव रखा, सारे किले औरंगजेब को सौंपकर इस्लाम कबूल करने का प्रस्ताव।
इसे मान लिया जाने पर उनकी जान बख्शी करने का वादा भी किया। संभाजी राजे ने इस प्रस्ताव को मानने से साफ इनकार कर दिया और इसके बाद शुरू हुआ उन्हें टॉर्चर और बेइज्जत करने का दौर। यातनाओं का दौर काफ़ी लंबा था। कहते हैं इस्लाम कबूलने से इनकार करने के बाद संभाजी राजे और कवि कलश को जंजीरों वाली पोशाक पहनाकर पूरे शहर भर में परेड कराई गई। पूरे रास्ते भर उन पर पत्थरों की बरसात की गई, भाले चुभाए गए। इसके बावजूद भी उन्होंने अपने धर्म को नहीं छोड़ा और उन पर और भी अब यातनाएं की गई। दोनों कैदियों की जुबान कटवा दी गई, आंखें निकाल दी गई। कहते हैं बादशाह ने उन्हें अपना धर्म कबूलने का हुक्म दिया। इनकार करने पर उनको बहुत बुरी तरह से पीटा गया। दोबारा पूछने पर भी संभाजी ने इनकार कर दिया। इस पर उनकी जुबान खींच ली गई। एक बार उनसे फिर पूछा गया, तब संभाजी ने लिखने की सामग्री मंगवाई और लिखा, अगर बादशाह अपनी बेटी भी दे तब भी नहीं मैं अपना धर्म छोड़ूंगा। इसके बाद उनको तड़फा तड़फा कर मार डाला गया। 11 मार्च सोलह को उनके शरीर के टुकड़े टुकड़े कर दिए गए और उनकी जान ली गई। इस वक्त की एक किंवदंती महाराष्ट्र में बेहद मशहूर है। कहते हैं कि मार डालने से पहले औरंगजेब ने संभाजी से कहा था कि अगर मेरे चार बेटों में से एक भी तुम्हारे जैसा होता तो सारा हिंदुस्तान कब का मुगल सल्तनत में तब्दील हो गया होता। औरंगजेब ने सोचा था कि संभाजी की मौत के बाद मराठा साम्राज्य खत्म हो जाएगा और उस पर काबू पा लेना मुमकिन होगा, लेकिन हुआ उलट। संभाजी के जीते जी जो मराठा सरदार बिखरे बिखरे थे, वे उनकी मौत के बाद एक होकर लड़ने लगे। इसके चलते औरंगजेब का दक्खन पर कब्जा होने का सपना मरते दम तक भी पूरा नहीं हो सका और जैसे कि संभाजी ने कहा था कि औरंगजेब को दक्खन में ही दफन होना पड़ा। छत्रपति संभाजी राजे पर मराठी साहित्य में बहुत कुछ लिखा जा चुका है, जिसमें शिवाजी सावंत का लिखा उपन्यास छावा बेहद उम्दा है। छावा यानी कि शेर का बच्चा। आज भी महाराष्ट्र में संभाजी राजे की छवि शेर के बच्चे की ही है। संभाजी महाराज का साहित्य के प्रति भी बेहद रुझान था। उन्होंने कई साहित्यिक रचनाएं की जो आज भी प्रसिद्ध हैं। उन्होंने अपने पिता के सम्मान में संस्कृत भाषा में बुद्धा चरित्र की भी रचना की। संभाजी ने मुगल बादशाह औरंगजेब की सेना को कई बार युद्ध में हराया था। संभाजी महाराज अपनी वीरता और युद्ध कौशल के लिए प्रसिद्ध थे। संभाजी ने अपने शासनकाल में 210 युद्ध किए थे और एक भी युद्ध वे नहीं हारे थे।
कहते हैं कि शिवाजी महाराज ने उन्हें अच्छी शिक्षा पाने के लिए आमेर के राजा जयसिंह के यहाँ भेज दिया था। संभाजी महाराज ने यहीं पर घुड़सवारी, तीर अंदाजी और इसके अलावा तेरह भाषाएं भी सीखी थी। तलवारबाजी की शिक्षा भी उन्होंने ली थी। सोलह साल की उम्र में ही उन्होंने पहला युद्ध लड़ा था, जिसमें वे विजयी रहे। उन्होंने अपने नौ साल के शासनकाल में मुगलों और पुर्तगालियों के साथ जमकर लोहा लिया और उन्होंने कोई भी युद्ध नहीं हारा था। मराठा साम्राज्य के लिए किए गए उनके योगदान और वीरता की कहानियों को आज भी सुनाया जाता है और इसी कारण उन्हें शेर का बच्चा कहा जाता है। तो दोस्तों, आपको कैसा लगा ये मेरा छोटा सा ब्लॉग? अगर अच्छा लगा है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा, ताकि इतने महान लोगों के बारे में और लोगों को भी पता लगे। धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए।